नमस्कार फ्रेंड्स, मेरा नाम बबलू वर्मा, Paper Hacker में आपका स्वागत है। आज हम देखेंगे यहाँ पर फूड न्यूट्रिशन और हाइजीन का तेरहवां पार्ट। इससे पहले मैंने बारह पार्ट आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, डिस्क्रिप्शन में रखा है प्ले लिस्ट का लिंक, वहां जाके देख सकते हैं चैनल पर, ठीक है। और बात करें इसके टोटल कितने पार्ट रहने वाले हैं, चौदह पार्ट रहने वाले हैं। टोटल कितने हैं, बारह सौ क्वेश्चन के करीब में है। बारह सौ क्वेश्चन में से आपके सौ क्वेश्चन आना है, कोई ज़्यादा नहीं है याद करने के लिए, ज़्यादा में ज़्यादा तीन सौ क्वेश्चन ही आपको याद करना है, बाकी सारे के सारे याद हैं, ठीक है। तो बढ़ते हैं भाई फर्स्ट क्वेश्चन की ओर, ओबेसिटी, ठीक है, ये हमारा टॉपिक है। तो बात करते हैं, फर्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, मध्य युग के लोगों में वृद्धि हो जाती है। अब मध्य आयु के सॉरी मध्य आयु के लोग कौन होते हैं, जो आपको तीस से चालीस होते हैं। तीस से चालीस वर्ष के कौन होते हैं, मध्य आयु के लोग होते हैं। इस समय क्या देखने को मिलता है आपको, मोटापा देखने को मिलता है, न्यून भार होता है, आते या फिर यकृत। भाई यकृत जन्म से होता है, मांस भी आते भी एक जन्म से होती है। और न्यून भार, क्या कम भार होता है, बिल्कुल गलत, तीनों की तीनों। तो क्या बढ़ता है भाई, मोटापा बढ़ता है, बिल्कुल ईजिली आराम से। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, मोटापे का कारण नहीं है। मोटापे का कारण कौन सा नहीं है, आयु व लिंग। अरे आयु के अनुसार ही तो मोटापा होता है, बिल्कुल सही है। कौन सा कारण नहीं आपसे पूछ रखा है, ठीक है। आर्थिक स्तर, अगर आपका आर्थिक स्तर सही है, ठीक है, पैसा है अच्छा आपके पास, तो बिल्कुल खाओगे पियोगे मोटे हो जाओगे, तो ये भी राइट हो जाएगा। अधिक भोजन लेना, बिल्कुल अधिक भोजन लोगे तो मोटे हो गई। तो यहाँ पर धर्म जो है इससे कोई नाता मोटापे का नहीं है, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटे व्यक्ति को आहार में नहीं लेना चाहिए। अब मोटे व्यक्ति को आहार में क्या नहीं लेना चाहिए भी बसा। अब मेरे बात मेरे बात बताइएगा, मोटापा कब होता है, जब आपके अंदर कार्बोहाइड्रेट होता है, सॉरी फैट को, हाँ फैट होता है ना। जब मोटा व्यक्ति कब होता है, जब उसके अंदर फैट होता है, मतलब बसा होती है, ठीक है। अब जब बसा होगी, जब बसा जमा होता है तभी तो मोटा होता है, तो बिल्कुल। और बाकी बात करें प्रोटीन, प्रोटीन क्या नहीं लेना चाहिए? अरे प्रोटीन लेना चाहिए भाई। अगर हमारा टूट फूट होगी शरीर की, कोई उत्तक की टूट फूट होती है तो किससे बनेगी भाई, प्रोटीन से बनेगी, तो प्रोटीन तो लेना चाहिए। अब हमें एक हिंट मिल गई भी, प्रोटीन तो हमें लेना चाहिए क्योंकि शरीर की मरम्मत होती है प्रोटीन से, होगा है ना, बिल्कुल। तो हमें क्या नहीं लेना चाहिए भाई, बसा नहीं लेना चाहिए। अगर बसा हम और ज़्यादा लेंगे तो और मोटे हो जाएंगे, है ना, फैटी हो जाएंगे, फिर उच्च रक्तचाप देखने को मिलेगा, है ना, हार्ट अटैक वगैरह आ सकता है फिर आगे, तो ये हो सकता है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मोटापे का कारण है क्या है, भोजन संबंधी आदतें, कम शारीरिक परिश्रम, वंशानुक्रम, या फिर बताइए सभी। अब मोटापे का कारण क्या है, भोजन संबंधी आदतें, बिल्कुल अगर आपकी आदतें सही नहीं है, भोजन अलाई तुक्का खा रहे हो, बहुत ज़्यादा खा रहे हो, लिमिट से ज़्यादा खा रहे हो, मोटापे होगा होगा, ठीक है। बात करते हैं कम शारीरिक परिश्रम, बिल्कुल अगर आप कम शारीरिक परिश्रम कर रहे हो, कम काम कर रहे हो और बैठ के खा रहे हो तो बिल्कुल आपका मोटापा बढ़ेगा। फिर कह रहा है वंशानुक्रम होते हैं, बिल्कुल आपने देखे होंगे कुछ बच्चे क्या होते हैं, जन्म से ही मोटे होते हैं, ठीक है, तो वो क्या होते हैं, आगे बढ़ के ही क्या होते हैं, मोटे ही होते हैं। तो यह राइट आंसर क्या जाएगा, ये सभी हो जाएगा, ठीक है। इनमें कोई याद करना है, बिल्कुल नहीं, सारे के सारे याद हो गए। आगे देखते हैं, मोटे व्यक्तियों को आहार में भोज्य पदार्थ अधिक लेने चाहिए, क्या अधिक लेने चाहिए आपको बताना है।
देखो बात करते हैं मोटे व्यक्ति हैं तो हरी सब्जियां बिल्कुल अधिक लेना चाहिए, ठीक है, फल लेना चाहिए और रेशेदार पदार्थ लेना चाहिए। तो राइट आंसर आएगा ये सभी, ठीक है, इसमें कोई फैटी नहीं दे रखा है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है तुम्हारा, स्थूलकाय किस अवस्था में कहेंगे? स्थूलकाय जो होता है उसे किस अवस्था को कहते हैं ये आपको बताना है। 20% से अधिक IBW, 20% से अधिक IBW, दस परसेंट से अधिक IBW, अट्ठाईस परसेंट से अधिक, इनमें इसमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा, स्थूलकाय किस अवस्था को कहेंगे? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है भाई, याद रखना है इसे, ठीक है। तो क्या हो जाएगा भाई, 20% से अधिक वाले को। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर आ रहने वाला है। ये बस याद करने का आपके लिए है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कर रहा है मोटे व्यक्तियों को अपना शारीरिक भार कम करने के लिए कितनी कैलोरी का भोजन कम लेना चाहिए। अब कह रहा है कितने कैलोरी कम दो उसके लिए, 2000, 300, 100, 1000 या फिर 5000। तो राइट आंसर क्या होगा? देखो भाई मोटे व्यक्तियों को अपना शारीरिक अगर भार कम करना है तो भाई उन्हें 1000 किलो कैलोरी जो होगी, 1000 कैलोरी जो है, ठीक है, वो कम लेना पड़ेगी, 1000 कैलोरी कम लेना पड़ेगी, ठीक है। इस प्रकार से याद कर लेना कि भाई मैं क्या करूंगा, अगर चार रोटी खाता हूं तो एक रोटी क्या करूंगा भाई, कम कर दूंगा, उसमें से तीन ही रोटी खाऊंगा, ठीक है। तो तीन रोटी मतलब कितना कम किया भाई, एक रोटी, तो एक से एक हज़ार याद कर लेना, ठीक है। इस प्रकार से याद हो जाएगा, हिंट हो जाती है थोड़ी सी, इसी प्रकार से ट्रिकें बनाई जाती हैं और याद हो जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, शरीर की किस स्थिति में शरीर का भार आवश्यकता से दस परसेंट बढ़ जाता है? शरीर की किस स्थिति में शरीर के आ, शरीर का भार आवश्यकता से दस परसेंट बढ़ जाता है? अधिक भार, न्यून भार, अल्प भार, मोटापा। तो किस में बढ़ता है अभी? देखो भाई मोटापा होगा तभी तो बढ़ेगा दस परसेंट भार, हाँ, वरना देखो सामान्य है हमारा, ठीक है, सामान्य वेट है तो हम क्या कहेंगे भाई वेट ही नहीं है, बिल्कुल हम सामान्य हैं। अगर वहाँ दस परसेंट बढ़ जाएगा तो हम क्या कहेंगे भाई अब हमारे ऊपर क्या आ गया, भाई मोटापा आ गया। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, मोटापा। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है शरीर की किस स्थिति में शरीर का भार आवश्यकता से बीस परसेंट बढ़ जाता है। अब आवश्यकता से बीस परसेंट बढ़ रहा है तो हम क्या कहेंगे, तो हम क्या कहेंगे, ठीक है, तो यहाँ पर हम इसे क्या कहेंगे, यहाँ पर भी सेम हो रहा है भाई, रुकिएगा रुकिएगा, थोड़ा सा रुकिएगा, ठीक है, थोड़ा सा यहाँ पर रुकना है, यहाँ पर थोड़ा सा कंफ्यूज हो गया मैं भी। देखो यहाँ पर अगर दस परसेंट बढ़ता है, दस परसेंट बढ़ता है आवश्यकता से अधिक, तो हम उसे कहेंगे अधिक भार। क्या कहेंगे भाई, अधिक भार कहेंगे, ठीक है। दस परसेंट बढ़ेगा तो हम कहेंगे अधिक भार। अगर वही चीज बीस परसेंट बढ़ जाएगी, अगर बीस परसेंट बढ़ेगी तो हम क्या कहेंगे, मोटापा कहेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर देखो स्थूलकाय की बात यहाँ पर हो रही थी, वही यहाँ पर रिपीट हुई है थोड़ा सा, ठीक है। तो देखो अगर दस परसेंट बढ़ेगा भार तो हम कहेंगे अधिक भार हुआ, अगर बीस परसेंट बढ़ेगा भार तो हम कहेंगे मोटापा हुआ, ठीक है। जैसे I B W बीस परसेंट से अधिक, तो बीस परसेंट अगर बढ़ जाएगा तो क्या होगा, मोटापा होगा। तो बस इतना ही याद करना है आपके, थोड़ी सी यहाँ पर कंफ्यूज हो सकते हो, मैं भी कंफ्यूज हो गया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर।
नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, यहाँ रखा है वसा की मात्रा कम व नहीं लेनी चाहिए। वसा की मात्रा कम व नहीं लेनी चाहिए किसमें? डायरिया में, न्यूमोनिया में, मलेरिया में या फिर मोटापा में। अभी आपको बताया था फैट किसमें नहीं लेना चाहिए, मोटापा में नहीं लेना चाहिए, ठीक है। उच्च रक्तचाप है तब भी नहीं लेना चाहिए। नेक्स्ट बढ़ते हैं, यह कह रहा है तुम्हारा मोटापे में कौन सा विटामिन अधिक लेना चाहिए। अगर मोटापा आपको है तो कौन सा विटामिन आप अधिक लोगे? Vitamin A, vitamin C, vitamin K, vitamin B. अगर मोटापा आपका ज़्यादा है तो विटामिन सी क्या करेंगे भाई, अधिक ले लेंगे, है ना, विटामिन सी अधिक लेंगे तो कार्बोहाइड्रेट्स का पाचन हो जाए। आगे देखते हैं, यहाँ कह रहा है मोटापा कब प्रमाणित होता है? जब वजन ऐसा होता है। मोटापा अगर आपको प्रमाणित हो जाए तो क्या होगा? अभी आपको बताया था 10 से 25 परसेंट, दस से 25 परसेंट से अधिक, 10 से 25 परसेंट से अधिक, या 10 से 20 परसेंट से अधिक, 10 से 30 परसेंट से अधिक, 10 से 30 परसेंट से अधिक। तो यहाँ पर कौन सा राइट होगा? ये दोनों तो सेम दे रखे हैं, तो बताएगा कौन सा राइट होगा। तो अभी आपको बताया था 10 से 20 परसेंट से अधिक, है ना, 10 या 20 परसेंट से अधिक, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 20 परसेंट बस याद करना आपको, और कुछ याद नहीं करना इसमें। आगे देखते हैं, याद रखा है शरीर की वह स्थिति कौन सी है जिसमें शरीर का भार सामान्य से अधिक हो जाता है। अगर सामान्य से अधिक हो जाता है तो वह स्थिति कौन सी है? न्यून भार, अल्प भार, मोटापा, इसमें से कोई नहीं। ये तो बिल्कुल कौन सा हो जाएगा, अधिक भार नहीं दे रखा है तो हम क्या करेंगे भाई, मोटापा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, मोटापे में कितना प्रतिशत वजन बढ़ जाता है? मोटापे में कितना प्रतिशत वजन बढ़ जाता है? तो ये थोड़ा सा इंपॉर्टेंट हो जाता है, है ना। मोटापे में कितना प्रतिशत वजन बढ़ जाता है? पाँच परसेंट, तीस परसेंट, दस परसेंट या फिर बीस परसेंट। तो मोटापे में जो वजन बढ़ जाता है वो बढ़ जाता है कितना, तीस परसेंट वजन बढ़ जाता है, ठीक है। वहां क्या था, दस से बीस परसेंट अधिक होगा। मोटापा कब प्रमाणित होगा? प्रमाणित कब हो जाएगा कि भाई तुम्हें मोटापा है तो बीस परसेंट। अब वो कह रहा है मोटापे में कितना प्रतिशत वजन बढ़ जाता है, अगर वो कहेंगे तो कितना कहा जाएगा भाई, तीस परसेंट हो जाएगा। कंफ्यूज बिल्कुल बिल्कुल नहीं होना है, ठीक है। अगर प्रमाणित हो जाए कि भाई आपको मोटापा होने लगा है तो क्या कहेंगे, बीस परसेंट से अधिक हो रहा है तो मोटापा है। अगर वो कह रहा है कि मोटापा आपको है ही तो कितना वजन बढ़ जाएगा, तो तीस परसेंट बढ़ जाएगा, दस परसेंट बढ़ा दीजिएगा अपनी तरफ से, ठीक है। तो बिल्कुल आगे देखते हैं, प्रमाणित के लिए सिर्फ बीस परसेंट से अधिक होगा, बीस परसेंट से प्लस, अगर बीस परसेंट तो नहीं होगा, बीस परसेंट से प्लस है तो हो जाएगा, ठीक है। आगे कह रहा है कौन सी औषधियां खाने से मोटापा बढ़ता है? यहाँ पे कह रहा है बढ़ता है, घटता है नहीं है, ठीक है। कौन सी औषधियां खाने से मोटापा बढ़ता है, तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा बताएगा, कौन सा बिल्कुल राइट आंसर रहने वाला है? कौन सी औषधियां खाने से मोटापा बढ़ता है, तो यहां पर जो राइट आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, ये सभी रहने वाला है, ठीक है। जैसे गर्भ निरोधक औषधियां भी हो जाएगा, ठीक है, इंसुलिन और हो जाएगा तुम्हारा स्टेरॉइड भी हो जाएगा, तो राइट आंसर क्या होगा, ये सभी रहने वाला है। तो जिन लोगों का आंसर ऑप्शन नंबर द आ चुका है, बिल्कुल राइट आंसर हो जाएगा। रोकी नहीं यार, नेक्स्ट कह रहा है तुम्हारा अधिक भोजन करना यह किसका लक्षण है? अधिक भोजन करना यह किसका लक्षण है? दुखी होना, अप्रसन्न लोग, मनोवैज्ञानिक कारण या फिर ये सभी। अधिक भोजन करना यह किसका कारण है? अधिक भोजन करना यह किसका कारण है? फटाफट भी आंसर देगा, किसका है? दुखी होना, अगर दुखी होगे तो अधिक भोजन करोगे, बिल्कुल सही है। अप्रसन्न लोग होते हैं वो भी ज़्यादा भोजन खाते हैं, ठीक है, और मनोवैज्ञानिक कारण है उनके अंदर तब भी ज़्यादा खाएंगे, तो क्या राइट आंसर क्या जाएगा? ये सभी हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि उन्हें ऊर्जा क्या होगी, वेस्ट होती रहेगी। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है मोटापे में शारीरिक भार को मापते हैं। मोटापे में शारीरिक भार को मापते हैं किसमें? तालिका एवं ग्राफ चार्ट में, एक्सरे द्वारा या कैलिपर द्वारा या यह सभी। राइट आंसर क्या होगा? राइट आंसर क्या होगा? देखो तालिका और ग्राफ के द्वारा तो, चार्ट के द्वारा तो लगाएंगे ही लगाएंगे, ठीक है। एक्सरे के द्वारा ही पता चल जाता है कि कितना मोटापा है, ठीक है। और बात करते हैं कैलिपर पे, कैलिपर के भी द्वारा प्राप्त हो जाता है। तो राइट आंसर क्या जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी। आपको पता है एक्सरे द्वारा तो नाप ही लेंगे, है ना, कितना मोटापा है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट कह रहा है मोटे व्यक्ति को क्या करना चाहिए? संतुलित आहार लेना चाहिए, कम कैलोरी ग्रहण करना चाहिए, व्यायाम करना चाहिए या फिर ये सभी। तो ये तो बिल्कुल ईजी है, आराम से लगा सकते हो ये सभी, है ना। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है यहाँ पर किसके अनुसार व्यक्ति का वजन होना चाहिए? किसके अनुसार व्यक्ति का वजन होना चाहिए? लिंग, लंबाई, आयु या फिर ये सभी। तो यहाँ पर भी आराम से लगा सकते हो, है ना। लिंग के अनुसार पुरुष है या फिर मादा है, फिर उसके बाद लंबाई के अनुसार लंबाई कितनी है, फिर आयु भी आपकी कितनी है, तो ये सभी पर निर्भर ये करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कह रहा है समाज नियमित व्यायाम, है ना, समाज नियमित व्यायाम, भाप स्नान तथा कम वसा ग्रहण करना यह किस व्यक्ति को करना चाहिए? मलेरिया रोगी, किडनी संबंधी, डायरिया रोगी या फिर ओबीज रोगी। तो राइट आंसर क्या होगा? कह रहा है समाज, ठीक है, और नियमित व्यायाम, भाप स्नान, कम वसा ग्रहण करना, यह व्यक्ति के को, यह किस व्यक्ति के कारण का, सॉरी, यह किस व्यक्ति को करना चाहिए? तो वह हो जाएगा मलेरिया वाले को, बिल्कुल नहीं, ना किडनी वाले को और ना ही डायरिया वाले को। किसके? ओबीज के लिए करना चाहिए। तो राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिए, कह रहा है भूख करने भूख करने वाली दवाइयां कौन सी हैं? जो भूख हमें बढ़ा देती हैं उनकी वह दवाइयां कौन सी हैं, आपको बताना है। फैन में फैन मेटेरिन मेटेरिन या फिर हो जाता है तुम्हारा एम्फाइटामीन या फिर डायथाइल प्रोपाइन या फिर हो जाता है ये सभी। तो राइट आंसर हमारा क्या रहने वाला है? देखो भूख करने वाली, भूख बढ़ाने वाली कह सकते हैं, भूख करने वाली कह सकते हैं। ये दवाइयाँ कौन सी होती हैं? पहला फैन मेटेरिन भी हो जाएगा और तुम्हारा एम्फाइटामीन भी हो जाएगा और आपका डायथाइल प्रोपाइन भी हो जाएगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी रहने वाले हैं। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है तुम्हारा ज़्यादा वजन कम करने से कौन सी समस्याएं शरीर में होती हैं? अगर ज़्यादा वजन आपने कम कर दिया तो शरीर में कौन सी समस्याएं होंगी? हार्निया होगा, पेप्टिक अल्सर होगा, या फिर गाल ब्लैडर के रोग हो जाएंगे, गैल ब्लैडर होता है, या फिर ये सभी हो जाएगा, पित्त के रोग। तो राइट आंसर देना है कौन सा राइट होगा। तो यहाँ पर देखो आपको हार्निया भी देखने को मिलेगी और तुम्हारो पेप्टिक अल्सर भी हो सकते हैं, गॉल ब्लैडर के रोग भी हो सकते हैं। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर दा, ये सभी आपको देखने को मिलेंगे, सभी बीमारियां देखने को मिलेंगी अगर शरीर में वजन कम है तो, ठीक है। नेक्स्ट की बात करते हैं, क्या कह रहा है मोटापे में कितनी ग्राम प्रोटीन लेनी चाहिए? अगर आपको मोटापा है तो कितने ग्राम प्रोटीन लोगे आप, ये आपको बताना है। सत्तर ग्राम, पचास ग्राम, या फिर हो जाता है आपका अस्सी ग्राम, या फिर सौ ग्राम। तो मोटापे में कितनी ग्राम प्रोटीन लेना चाहिए? तो वह लेना चाहिए भाई पचास ग्राम। अब ये क्वेश्चन आपको याद करने के लिए रखा है, ये कितने दिनों में, इतने क्वेश्चनों में, है ना। आगे देखते हैं, मोटापा रोग में कार्बोज की मात्रा लेनी चाहिए। अगर मोटापा रोग है आपको तो कार्बोज की मात्रा कितनी लोगे बताइएगा, सौ ग्राम, पचास ग्राम, अस्सी ग्राम या फिर बीस ग्राम। तो कार्बोज की मात्रा हम कितनी लेंगे भाई, सौ ग्राम लेंगे। तो एक ये क्वेश्चन याद करने के लिए है, तीन क्वेश्चन याद करने के लिए हो गए आपके चौबीस क्वेश्चनों में से, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा कह रहा है कौन से विटामिन मोटापे को कम करते हैं? तो कौन से विटामिन जो होते हैं मोटापे को कम करते हैं? Vitamin C, vitamin B, vitamin A या फिर ये सभी। तो इसका आंसर दीजिएगा भाई। तो मोटापे को कौन से विटामिन कम करेंगे? आप विटामिन सी लीजिएगा, विटामिन बी लीजिएगा और विटामिन ए लीजिएगा। तो इससे क्या होगा, आपका मोटापा कम होगा। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। एक ये क्वेश्चन याद करने के लिए, सी तो आपको पहले बता रखा है, ये तो याद ही है आपके लिए, ठीक है। बी और ए याद करने हैं आपके लिए बस। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है खनिज तत्व जो कि ओबीज रोगी को देने चाहिए। खनिज तत्व जो होते हैं ओबीज रोगी को देने चाहिए, कौन से? लोहा, आयोडीन, कैल्शियम, ये सभी। तो बिल्कुल बसा मत दो, फैट मत दो, बाकी सब दे दो, लोहा भी दे दो, आयोडीन भी दे दो, कैल्शियम भी दे दो। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द। नेक्स्ट क्वेश्चन, मोटापे में व्यक्ति को कौन से द्रव्य पदार्थ लेने चाहिए? कोल्ड ड्रिंक लेना चाहिए, नींबू पानी लेना चाहिए, ठीक है, नींबू पानी व जल लेना चाहिए, और देखा है तुम्हारा स्क्वैश या फिर शरबत। तो यहाँ पर आ, कौन सा पदार्थ लेना चाहिए आपको बताना है। अभी आपको बताया था क्या लेना चाहिए भाई, क्या लेना चाहिए सबसे बेहतर भाई, विटामिन सी लेना चाहिए। विटामिन सी कहाँ मिलेगी हमें? नींबू से मिलेगी, है ना, नींबू और जल। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर बा। अब यहाँ से नेक्स्ट स्टार्ट होता है तुम्हारा कौन सा, कॉन्स्टिपेशन, ठीक है। आगे बढ़ते हैं कॉन्स्टिपेशन की ओर। तो फर्स्ट क्वेश्चन आपके सामने इस प्रकार से दे रखा है, यहाँ दे रखा है कब्ज कौन से तंत्र से संबंधित है? जो कब्ज है वो कौन से तंत्र से संबंधित है? रक्त परिवहन तंत्र, पाचन तंत्र, तंत्रिका तंत्र, श्वसन तंत्र। तो राइट हमारा क्या रहने वाला है?
राइट हमारा क्या रहने वाला? आपको पता है कब्ज किससे होती है भाई, है ना, गैस किससे बनती है? तो बनती है पाचन तंत्र के अंतर्गत। राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। अगर हमारे हार्मोन अच्छे प्रकार से काम नहीं करते हैं तो बिल्कुल कब्ज होने की संभावना होती है। चिकना पदार्थ खा लो तब हो जाएगी। आगे देखते हैं, कह रहा है तुम्हारा कब्ज में किस प्रकार का मल विसर्जित होता है? तो कब्ज में किस प्रकार से होगा? अनियमित, अपूर्ण, कष्टपूर्ण या फिर ये सभी। तो कौन सा राइट होगा भाई? बिल्कुल देखो अनियमित प्रकार से होगा, कब्ज होगी तो आपको एक घंटे में, दो घंटे में बार बार आएगी लेटरिन, तो बिल्कुल राइट है, अनियमित प्रकार से होगा। और बात करते हैं तुम्हारा अपूर्ण होगा, कम होगा, है ना, ये तो आपको पता ही है, और कष्टपूर्ण भी होता है, तो राइट आंसर जाएगा ये सभी। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। कह रहा है बीमारी या व्यायाम की कमी के कारण होने वाले कब्ज को क्या कहते हैं? अगर आप बीमारी या व्यायाम हो रहा है, ठीक है, बीमारी हुई है या फिर व्यायाम की कमी हुई है और इसके कारण आपको कब्ज होती है, तो उसे क्या कहते हैं? साधारण कब्ज, असाधारण कब्ज, तात्कालिक कब्ज या इनमें से कोई नहीं। तो उसे हम क्या कहेंगे भाई? देखो व्यायाम में कमी हुई हमारे लिए, व्यायाम हमने नहीं किया और हमें कब्ज हो गई, तो कुछ समय के लिए होगी, व्यायाम करेंगे खत्म हो जाएगी। तो वह कैसी होती है भाई? तात्कालिक होती है, मतलब अभी अभी हुई और कुछ समय में वह खत्म हो जाएगी, तो उसे हम क्या कहते हैं? तात्कालिक कब्ज कहते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। इसमें कोई याद करने की बा, बात नहीं है। यहाँ कह रहा है कब्ज में कौन कौन सी समस्याएं होती हैं? पेट बा पीठ में दर्द होता है, ज्वर व सांस में परेशानी होती है, सिर में दर्द होता है, या फिर ये सभी। आपको पता ही है पेट तथा पीठ में दर्द होने लगता है, है ना, पेट फूलेगा तो बिल्कुल दर्द होगा, ज्वर ज्वार हो सकता है, बुखार आ सकता है, और सांस में परेशानी होती बिल्कुल होती है, सिर में दर्द होता है, तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। आगे बढ़ते हैं, कब्ज किससे किससे होता है? जो कब्ज होता है वो होता किससे है? मध्यम आयु की महिलाओं में, या फिर साधारण कम क्रियाशील व्यक्ति में, या फिर हो जाता है तुम्हारा बिस्तर पर लेटे रहने वाले व्यक्ति में, या फिर ये सभी। बिल्कुल यहाँ तो आपको सभी हो जाएगा। देखो मध्यम आयु की महिलाओं में देखने को मिलता है, जो चालीस से तीस से चालीस वर्ष की एज में होती हैं उनको देखने को मिलता है। साधारण कम क्रियाशील व्यक्ति में देखने को मिलता है, जो कम क्रियाशील है, कम काम कर रहा है, ठीक है, उसमें देखने को मिलेगा। और बिस्तर पर में लेटे रहेगा उसको तो होगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन, कब्ज के कितने प्रकार होते हैं? कब्ज के कितने प्रकार होते हैं? एटोनिक कब्ज, अवरोधात्मक कब्ज, या फिर हो जाता है स्पास्टिक कब्ज, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? ये सभी हो जाएंगे किसके? कब्ज के प्रकार। बस इनके नाम याद करना है, यहाँ पर एक याद करने के लिए हो जाता है। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या रहा है तुम्हारा, एटोनिक कब्ज को अन्य किस नाम से जानते हैं? अगर एटोनिक जो है उसे हम अन्य किस नाम से जानते हैं ये आपको बताना है यहाँ पर।
तो क्या कहते हैं उसे? तात्कालिक कब्ज, या फिर हो जाता है तुम्हारा आलसी आंत्र कब्ज, या फिर साधारण कब्ज, अनियमित कब्ज। तो बिल्कुल जो एटोनिक कब्ज होती है उसे हम क्या कहते हैं? आलसी आंत्र कब्ज कहते हैं। क्या? आलसी आंत्र कब्ज कहते हैं। वेरी important question है, इसको भाई बहुत ही आराम से याद करना है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है ज्यादा मसाले युक्त भोजन करने से कौन सा कब्ज होता है? ज्यादा मसाले युक्त भोजन करने से कौन सा कब्ज होता है? स्पास्टिक कब्ज, आलसी आंत्र कब्ज या अवरोधात्मक कब्ज, इनमें से कोई नहीं। कौन सा होता है भाई? स्पास्टिक कब्ज होता है। कौन सा? स्पास्टिक कब्ज होता है। अगर ज्यादा मसाले युक्त भोजन खाओगे तो कौन सा होगा? स्पास्टिक कब्ज होगा, ठीक है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। एक क्वेश्चन ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, कह रहा है कैंसर बा ट्यूमर जैसी स्थिति कौन से कब्ज से उत्पन्न होती है? कैंसर तथा ट्यूमर जैसी स्थिति कौन से कब्ज से उत्पन्न होती है आपको बताना है। अनियमित कब्ज, आलसी आंत्र कब्ज, कष्ट कष्टपूर्ण कब्ज या फिर अवरोधात्मक कब्ज। तो राइट आंसर क्या होगा? तो वह होती है अवरोध। अगर आपकी जो कब्ज है उसमें अवरोध हो रहा है, कहीं पर इकट्ठी हो रही है, है ना, इकट्ठी होती रहेगी तो वहां पर क्या होगा? घाव वगैरह करेगी। तो क्या हो सकते हैं भाई? वहां पर ट्यूमर भी हो सकता है, है ना, वहां पर क्या ट्यूमर भी हो सकता है, कैंसर भी बन सकता है। वह कौन सा हो जाएगा? अवरोधात्मक कब्ज हो जाएगा। तो आराम से याद हो गया, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा, कब्ज के लक्षण क्या होते हैं? कब्ज के लक्षण क्या होते हैं? बेचैनी, जीभ पर सफेद परत, या फिर हो जाता है सिरदर्द, या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है? बिल्कुल देखो कब्ज के लक्षण क्या होंगे? बेचैनी महसूस होगी, सिरदर्द होगा, जीभ पर सफेद परत भी बन जाएगी। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर द, बिल्कुल इजी था। आगे देखते हैं, पेट में गैस बनना, कार्य में आरुचि होना तथा शरीर का तापमान बढ़ना, यह लक्षण किसके हैं? आपको पता ही है किसके हैं भाई, कब्ज के हैं, है ना, बिल्कुल। आगे देखते हैं, कब्ज में कैसा आहार करना आ, करना चाहिए? कब्ज में आपको कैसा आहार करना चाहिए? रेशेदार आहार लेना चाहिए, या फिर फल व जूस लेना चाहिए, अंकुरित दालें लेना चाहिए, या फिर उपयुक्त सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? बिल्कुल दो तो मैंने मैच कर लिए, एक तो रेशेदार फल ले लो, ठीक है, और अंकुरित दालें ले लो, तो उससे क्या होता है, हमारा जो पेट होता है आराम से साफ हो जाता है, कब्ज नहीं होती है। फल और जूस भी यहाँ पर ऐड हो जाएंगे तो सभी क्या हो जाएंगे, राइट हो जाएंगे, है ना। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर द हो जाएगा। आराम से निकाल सकते हो इनके लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, कब्ज का क्या कारण है? रेशेयुक्त पदार्थ की कमी, द्रव पदार्थों की कमी, अनियमित आदतें, या फिर ये सभी।
तो यहाँ पर भी ये सभी हो जाएगी। अगर रेशेयुक्त पदार्थ आप नहीं खा रहे हो तब भी आपको कब्ज देखने को मिलेगी। द्रव्य पदार्थों की कमी होगी तो भी हो जाएगी, क्योंकि आपको पता है डायरिया क्या बनती है, जब हमारे शरीर के अंदर द्रव्य कम हो जाता है, है ना। आगे देखो, अनियमित आदतें अगर आप फॉलो करोगे, कभी खाओगे बे, बेटाइम खाओगे तब भी आपको कब्ज मिलेगी। तो राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर the. Next question की बात करते हैं, आंतों की दीवार को लचीला बनाने में मदद करता है, क्या करता है? वसा, प्रोटीन, विटामिन तथा कार्बोज। तो राइट आंसर क्या होगा? आंतों की दीवारों को लचीला बनाने में कौन कार्य करता है? एक बात बताइएगा, जो हमारे क्या होते हैं, टिश्यू होते हैं, मतलब जो उत्तक जो होते हैं, उनका निर्माण कौन करता है? उनका निर्माण करता है प्रोटीन। कौन करता है भाई? प्रोटीन करता है। मरम्मत भी कौन करता है? प्रोटीन ही करता है। तो कह रहा है आंतों की दीवार को लचीला बनाने में मदद कौन करेगा? भाई प्रोटीन ही करेगा। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर बा। इसमें कोई याद करने की बात ही नहीं है। आगे देखो, यहाँ रखा है पोटेशियम की शरीर में कमी उत्पन्न हो करता है। पोटेशियम की शरीर में कमी उत्पन्न कौन करता है आपको बताना है। पेप्टिक अल्सर, कब्ज, मलेरिया या फिर डायरिया। तो राइट आंसर यहाँ पर क्या होगा? यह क्वेश्चन आपको बहुत ही इंपॉर्टेंट है याद करना। अगर पोटेशियम की शरीर में अगर कमी हो रही है तो आपके अंदर क्या हो सकता है भाई? कब्ज की प्रॉब्लम हो सकती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। ठीक है, आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका कह रहा है कि कब्ज में कितनी ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? कब्ज में कितनी ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है आपको बताना है। 50 से 60 ग्राम, 90 से 100 ग्राम, 60 से 80 ग्राम या 80 से 90 ग्राम। राइट आंसर हमारा क्या होगा? ये क्वेश्चन है कि याद करने के लिए आपको हो जाता है। तो कब्ज में कितनी ग्राम प्रोटीन की आवश्यकता होती है? तो वह हो जाती है 60 से 80 ग्राम। तो राइट आंसर ऑप्शन नंबर सा हो जाएगा, 60 से 80 ग्राम। आगे देखते हैं, कब्ज के रोगी को कैलोरी दी जाती है, कितने कैलोरी दी जाती है आपको बताना है। सॉरी, कब्ज के रोगी को कैलोरी दी जाती है लिंग के अनुसार, आयु के अनुसार, व्यवसाय के अनुसार या फिर ये सभी। तो कौन सा भाई राइट रहने वाला है यहाँ पर? कह रहा है कब्ज के रोगी को कैलोरी दी जाती है किसके अनुसार? भाई ये सभी होंगे। देखो लिंग के अनुसार दी जाएगी, आपका लिंग मतलब पुरुष हो या फिर महिला हो, बिल्कुल सही है। आयु के अनुसार दे सकते हैं, आपकी आयु कितनी है इसके अनुसार देंगे, बिल्कुल देंगे। और व्यवसाय के अनुसार देंगे, आप कौन सा कार्य कर रहे हो, है ना, कार्य करते होगे तो ज़्यादा होगी, काम कम करोगे तो कम कैलोरी दी जाएगी। तो राइट आंसर रहेगा ये सभी पर डिपेंड करेगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है खनिज लवण को आहार में शामिल करना चाहिए। खनिज लवण को आहार में शामिल करना चाहिए, सूप, जूस, केला, पोटेशियम युक्त आहार, ये सभी। बिल्कुल हमें पता है पोटेशियम की कमी होगी, ठीक है, तो पोटेशियम भी लेंगे, जूस सूप लेंगे, केला भी ले सकते हैं, इसमें फाइबर ज़्यादा होता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी। वैसे तो अमरूद में ज़्यादा होता है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है कब्ज में, कब्ज में लाभकारी है, क्या लाभकारी है? गुनगुना जल, अनियमित व्यायाम, बर्फ या फिर ये सभी।
कब्ज में लाभकारी क्या है भाई? कब्ज में लाभकारी होता है गुनगुना जल। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। वेरी इंपॉर्टेंट हो जाता है भी, ठीक है। कब्ज में लाभकारी क्या होता है? गुनगुना जल लाभकारी होता है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर दीजिएगा। यहाँ कह रहा है मल के निष्कासन में कौन कौन सी गैसें मदद करती हैं? जो मल का निष्कासन होता है उसमें कौन कौन सी गैसें मदद करती हैं आपको बताना है। Methane, carbon dioxide, hydrogen sulphur तथा ये सभी। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट रहने वाला है? मल के निष्कासन में कौन कौन सी गैसें मदद करती हैं? देखो मीथेन हमारे शरीर से बाहर निकलती है बिल्कुल, और कार्बन डाइऑक्साइड भी, और हाइड्रोजन व सल्फर भी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? ये सभी गैसें जो होती हैं वो मदद करती हैं। आगे बढ़ते हैं, कब्ज रोगी को फल कैसे खाने चाहिए? छिलके रहित फल, छिलके सहित फल, बीज रहित फल, इनमें से कोई नहीं। तो कैसे रहने सही भाई? छिलके सहित फल खाने चाहिए। कैसे? छिलके सहित फल खाने चाहिए कब्ज रोगी के लिए। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बा। वेरी इंपॉर्टेंट है। आगे देखते हैं, कब्ज रोगी को प्रतिदिन आहार में लेना चाहिए। कब्ज रोगी को प्रतिदिन आहार में क्या लेना चाहिए? पिज्जा, बर्गर, बसा या फिर सलाद बा हरी सब्जियां, या इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? तो भाई क्या लोगे? पिज्जा बर्गर लोगे? बिल्कुल नहीं लोगे तो, तो आपको और प्रॉब्लम होगी। बसा लोगे? बिल्कुल, फैटी तो वैसे नहीं लेना है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? सलाद व हरी सब्जियां लेना है। कैसा लेना है? सलाद व हरी सब्जियां लेना है। आगे देखो, दालें, दलिया, साबुत अनाज, हरी सब्जी, ताजे फल विशेषकर लाभकारी हैं। किसमें है? कब्ज में, डायरिया में, न्यूमोनिया में, ये सभी में। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर होगा? देखो दालें, दलिया, साबुत अनाज, हरी सब्जी, ताज़े फल विशेषकर लाभकारी किसमें हैं? तो वह हो जाते हैं कब्ज में, विशेषकर लाभकारी होते हैं। ठीक है, आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा, इस इस बगोल, क्या नाम दे रखा है भाई, इस बगोल की भूसी व गोंद किसमें सहायक है? इस बगोल की भूसी व गोंद किसमें सहायक होते हैं आपको बताना है। पेप्टी अल्सर में, पेप्टिक अल्सर में, अतिसार में, मल के निष्कासन में, या फिर ये सभी। आराम से पढ़ेंगे बिल्कुल, ठीक है। तो कौन सा राइट होगा? इस बगोल की भूसी तथा गोंद किसमें सहायक होते हैं? ये मल के निष्कासन में सहायक होते हैं। किसकी बात हो रही थी? कब्ज की बात हो रही थी। तो किसमें सहायक होंगे? मल के निष्कासन में सहायक होंगे। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है रात में दूध को, दूध में पका, सॉरी, रात में दूध में पकाकर क्या लेने से कब्ज में आराम मिलता है? मुनक्खा, अंजीर और व दोनों, इनमें से कोई नहीं।
ये तो आपको सभी को पता होगी कि मुनक्का भी ले सकते हैं और अंजीर भी ले सकते हैं। अंजीर तो बहुत ही लाभदायक होता है और मुनक्का भी। तो राइट आंसर क्या होगा? आ और बा दोनों को अगर आप दूध में शाम को भिगोकर गुनगुना कर कर लेते हो तो आपकी कब्ज बिल्कुल दूर हो जाएगी। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन दे रखा है, कब्ज की दवाइयों में उपयोग की जाती है, क्या उपयोग की जाती है आपको बताना है। मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, या फिर हो जाता है इसबगोल, चाइना ग्लास, या फिर हो जाता है ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? तो जो कब्ज की दवाइयों में उपयोग किया जाता है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया भी और तुम्हारा इप्सगोल भी और चाइना ग्लास भी। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी का प्रयोग किया जाता है। आगे देखते हैं डायरिया से रिलेटेड क्वेश्चन। तो यहाँ पर हो जाता है फर्स्ट क्वेश्चन, डायरिया को अन्य किस नाम से जाना जाता है? अतिसार, कब्ज, या फिर हो जाता है तुम्हारा पेप्टिक अल्सर, या फिर टाइफाइड। तो राइट आंसर क्या होगा? तो आपको पता है डायरिया को अतिसार भी कहा जाता है। राइट आंसर ऑप्शन नंबर आ हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अतिसार में मल कैसा आने लगता है? अधिक कड़ा, अधिक पतला, कष्टपूर्ण, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? कैसा होगा? अधिक पतला होगा। किसकी बात हो रही है? डायरिया की बात हो रही है। आगे देखते हैं, अतिसार में किसकी कमी देखी गई है? जल की, वसा की, रेशे की, या फिर प्रोटीन की? आपको पता है किसकी कमी देखी जाएगी? जल की कमी देखी जाएगी। तभी आपको पता है जो हैजा होता है, जो डायरिया होती है, जो अतिसार होता है, उसमें क्या लगाते हैं भाई? बोतल लगाते हैं, है ना, बिल्कुल। किसकी? मेट्रोजल की। आगे बढ़ते हैं, अतिसार किस ऋतु में अधिक फैलता है? जो अतिसार है वो किस ऋतु में अधिक फैलता है? वर्षा में, ग्रीष्म में और बा दोनों में, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा भाई? वर्षा ऋतु में भी फैलता है और ग्रीष्म ऋतु में फैलता है। तो आ और क्या हो जाएगा? बा दोनों हो जाएगा, वर्षा ऋतु और ग्रीष्म ऋतु। ठीक है, वर्षा ऋतु कब होती है? उसमें भी गर्मी पड़ती है। ग्रीष्म ऋतु कब होती है? उसमें भी गर्मी पड़ती है। यहाँ पर शीत ऋतु की बात नहीं की गई है, कहीं शीत ऋतु में आप कंफ्यूज हो जाओ। आगे देखते हैं, अतिसार के प्रकार होते हैं, कौन कौन से होते हैं आपको बताना है। एक्यूट अतिसार, तनाव व भय से उत्पन्न होने वाला, या फिर क्रीनिया अतिसार, ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? तो बिल्कुल जो आपका एक्यूट एक्यूट अतिसार हो जाएगा ये भी हो जाएगा, तनाव या भय से उत्पन्न होने वाला ये भी हो जाएगा, और क्रीनिया अतिसार भी हो जाएगा। तो राइट आंसर हो जाएगा ये सभी। आगे बढ़ते हैं, एक्टिव एक्यूट अतिसार के लक्षण होते हैं। जो एक्यूट अतिसार होता है उसके लक्षण क्या होते हैं? पेट दर्द होता है, या फिर पेट में मरोड़ होती है, बुखार व वमन होता है, ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा?
तो इसमें भी क्या देखने को मिलता है, एक्यूट अतिसार में पेट में दर्द भी देखने को मिलता है, पेट में मरोड़ भी मिलती है, बुखार, बमन भी मिलता है। तो राइट आंसर आएगा ऑप्शन नंबर दा, ये सभी देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट की बात करते हैं, एक्यूट डायरिया के कारण होते हैं। जो एक्यूट डायरिया है उसके कारण क्या होते हैं आपको बताना है। अधिक मसाले युक्त आहार, गंदा भोजन व सड़ा भोजन, या चिंता, भय, ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा? तो एक्यूट डायरिया जो होती है इसके कारण क्या होते हैं? आपको अधिक मसाले युक्त भोजन खाओगे तब भी हो जाएगी, गंदा भोजन सड़ा भोजन खाओगे तब भी हो जाएगी, और चिंता भय के कारण भी हो सकती है। तो राइट आंसर रहेगा ये सभी। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखा कह रहा है अतिसार होने में विशेष कर किसका महत्व है? मसाल आ, क्या है, साल्मोनेला टाइफी का, या फिर हो जाता है तुम्हारा स्टाफाइलोकोकस का, स्टाफाइलोकोकस का, और बात दोनों इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? देखो अतिसार का जो विशेष महत्व होता है वो साल्मोनेला टाइफी का भी हो जाता है, ठीक है, इससे भी देखने को मिलता है, और स्टाफाइलोकोकस से भी देखने को मिलता है। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? आ और बा दोनों हो जाएंगे, तो राइट आंसर सा रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, कौन सी दवाई जिससे एक्यूट अतिसार होता है, कौन सी दवाई है जिससे एक्यूट अतिसार होता है? तो ये राइट आंसर कौन सा रहने वाला है? पहला दे रखा है मिल्क ऑफ मैग्नीशिया, क्विनिडिन, नियोमाइसिन, या फिर हो जाता है पैरासीटामोल, या इनमें से कोई नहीं। तो पैरासीटामोल तो होगा नहीं, है ना। तो कह रहा है कौन सी दवाई, कौन सी दवाई है जिससे एक्यूट अतिसार हो जाता है? तो राइट आंसर हो जाएगा क्विनिडिन, क्विनिडीन न्यूमाइसिन, ठीक है, क्विनिडीन न्यूमाइसिन। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर बारह रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, यहाँ पर क्रोनिक डायरिया का अवधि क्या है? क्रोनिक डायरिया की जो अवधि है वो बतानी है क्या है? एक सप्ताह, दो सप्ताह से कम, दो सप्ताह से अधिक, इनमें से कोई नहीं। तो राइट आंसर क्या होगा? क्रोनिक जो होती है डायरिया उसका अवधि क्या होती है? तो वह अवधि होती है दो सप्ताह से कम। राइट आंसर क्या होगा भाई? दो सप्ताह से, क्या यहाँ दो भी सप्ताह यहाँ भी दे रखा है, कंफ्यूज भाई कंफ्यूज, रुकिएगा थोड़ा सा, ये नहीं होगा तो ये नहीं होगा, जब दो सप्ताह से अधिक दे रखा है तो कम नहीं होगा। तो राइट आंसर क्या होगा? दो सप्ताह से अधिक हो जाएगा। क्रोनिक डायरिया की अवधि क्या होती है? दो सप्ताह से अधिक होती है, ठीक है, कम नहीं होगा, ज्यादा होगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन का आंसर यहाँ पर देखा नहीं था, मैं समझा तीन है यहाँ पर। नेक्स्ट कह रहा है क्रोनिक अतिसार होने के क्या क्या कारण हैं? क्रोनिक अतिसार होने के क्या क्या कारण हैं आपको बताना है। बड़ी आंत की समस्या या उपापचय क्षमता, कृमिक रोग, यकृत रोग, या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या रहने वाला है?
देखो क्रोनिक अतिसार के पहली बात तो बड़ी आंत की समस्या होगी तब भी हो सकता है, क्योंकि पानी का अवशोषण जो रह जाता है वो बड़ी आंत में संपन्न होता है, तो ये भी हो सकता है। उपापचय की क्षमता, रासायनिक जो प्रक्रिया प्रक्रियाएं होती हैं, जो हार्मोन्स निकलते हैं, अगर वो कम निकलते हैं, ठीक है, सही मात्रा में नहीं निकल पाते हैं, पाचन नहीं हो पाता है, तब भी प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो दो तो हमें मिल ही जाते हैं। तो यकृत रोग, अगर यकृत में कोई रोग होगा तो पित्त नहीं बनेगा, एच सी एल नहीं निकलेगा, तब भी आपको प्रॉब्लम देखने को मिलेगी। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है मधुमेह, यूरोपैथी, यूरेनिया, एडिशन रोग, अधिक अल्कोहल के सेवन से भी कौन सा अतिसार होता है? अगर इनका अधिक अल्कोहल के सेवन करोगे तो कौन सा आपको अतिसार होगा, आपको बताना है। एक्यूट डायरिया या फिर ट्रेवल डायरिया, क्रॉनिक डायरिया, इनमें से कोई नहीं। तो ध्यान रखना, मधुमेह है या यूरोपैथी है, यूरेनिया है, एडिशन रोग हैं, या फिर अधिक अल्कोहल का सेवन कर रहे हो तो कौन सी प्रॉब्लम होगी, क्रॉनिक डायरिया आपको देखने को मिल सकती है। राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सा। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेगा, कह रहा है दूसरे प्रदेश या परदेश में होने वाले डायरिया को क्या कहते हैं? दूसरे प्रदेश या फिर परदेश में होने वाले डायरिया को क्या कहते हैं, यहाँ पर आपको बताना है। Travel diarrhoea, chronic diarrhoea, acute diarrhoea, तो आपको नाम में ही छुपा हुआ है ट्रेवल, है ना, तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ट्रेवल डायरिया उसे कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है परीक्षा इंटरव्यू, परीक्षा परिणाम में उत्पन्न डायरिया को कहते हैं। क्रोनिक डायरिया, भय तनाव डायरिया, एक्यूट डायरिया, इनमें से कोई नहीं। तो क्या हो जाएगा, वहां पर भय देखने को मिलेगा, तनाव देखने को मिलेगा, तो भय तनाव डायरिया इसे कहते हैं। आगे बढ़ते हैं, शरीर से 6 ग्राम वसा से अधिक उत्सर्जित होती है। शरीर से 6 ग्राम वसा से अधिक उत्सर्जित होती है, इसको कहते हैं, क्या कहते हैं आपको बताना है, पेप्टिक अल्सर या फिर कीटोन्यूरिया या फिर हो जाता है स्टेटोरिया या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या रहने वाला है, शरीर से 6 ग्राम वसा से अधिक उत्सर्जित होती है, इसको कहते हैं, इसको कहते हैं क्या, स्टेटोरिया। राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर सा, स्टेटोरिया। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, विटामिन ए बा नियासिन की कमी से कौन सा डायरिया उत्पन्न होता है? विटामिन ए बा नियासिन की कमी से कौन सा डायरिया उत्पन्न होता है, आपको बताना है। Chronic diarrhoea, travel diarrhoea, acute diarrhoea या फिर कुपोषण जन्य अतिसार। तो राइट आंसर क्या होगा, उसके नाम में छुपा हुआ है विटामिन ए अर्थात नियासिन की कमी से कौन सा होगा, कुपोषण जन्य अतिसार यहाँ पर होने वाला है। राइट आंसर हो जाएगा option number the. Next question की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा एक्यूट डायरिया में कितनी कैलोरी लेनी चाहिए। अब यहाँ से ये तीनों, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, ये दो बहुत इंपॉर्टेंट है, इन्हें तो याद करना ही करना है, ठीक है। रखा है एक्यूट डायरिया में कितनी कैलोरी देनी चाहिए, तो भाई इसमें कितनी कैलोरी देनी चाहिए आपको बताना है। 2000, 1500, 1600 या फिर 1800। राइट आंसर क्या होगा भाई? 1500 किलो कैलोरी प्रति डेज आपको देनी चाहिए। राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा, ठीक है, राइट आंसर ऑप्शन नंबर बा हो जाएगा। नेक्स्ट बढ़ते हैं, क्रॉनिक डायरिया में कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है? अगर क्रॉनिक डायरिया है तो कितनी देंगे? 2500, 1600, 3000, 500। यहाँ पर कौन सा राइट रहने वाला है? अगर क्रॉनिक डायरिया है तो उसमें हम क्या देंगे? 2500 किलो कैलोरी प्रति डेज देंगे, ठीक है। एक्यूट और क्रॉनिक, ठीक है, एक्यूट और क्रॉनिक। तो भाई यहाँ पर आपको याद करना पड़ेगा, बहुत ही इंपॉर्टेंट है दोनों की दोनों क्वेश्चन, 15 और 25। आगे देखते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। यहाँ कह रहा है कौन से विटामिन अतिसार रोगी को देने चाहिए? अगर अतिसार रोगी है तो कौन से विटामिन देने चाहिए ये आपको बताना है। तो पहली बात आपको बता रखी है विटामिन सी तो देना ही देना चाहिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा? विटामिन सी, सी में है तो कौन कौन से विटामिन देने चाहिए? विटामिन सी और विटामिन डी देने चाहिए, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अतिसार रोगी को कौन सा तरल पदार्थ देना चाहिए? अगर अतिसार कोई रोगी है तो उसे कौन सा तरल पदार्थ दोगे आपको बताना है। फलों का रस, अनाजों का मौड, नींबू व शरबत, उपयुक्त सभी। तो यहाँ पर क्या होंगे? फलों के रस दे सकते हैं, अनाजों का मौड दे सकते हैं या फिर नींबू शरबत दे सकते हो। तो यहाँ पर भी क्या हो जाएगा? राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर द। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अतिसार रोगी को आहार देना चाहिए। अतिसार रोगी को आहार कैसा देना चाहिए? अधिक कैलोरी, अधिक कार्बोज व विटामिन, अधिक प्रोटीन या फिर ये सभी। राइट आंसर क्या होगा? अधिक कैलोरी देनी पड़ेगी, बिल्कुल देना पड़ेगी, अधिक कार्बोज विटामिन देने पड़ेंगे, अधिक प्रोटीन देना पड़ेगा। तो राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा हो जाएगा ये सभी, क्योंकि बहुत कमजोर हो जाता है। आगे देखते हैं, अतिसार रोगी में दूरी बनानी चाहिए। अगर अतिसार रोगी है तो उसे दूरी बनानी चाहिए नहीं, में दूरी बनानी चाहिए किससे? हरे पत्तेदार सब्जी की या फिर रेशेदार पदार्थ की, अचार मसालों की या फिर ये सभी की। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट आंसर होगा? अतिसार रोग में दूरी बनानी चाहिए। अच्छा, दूरी बनानी चाहिए अतिसार है किसी को तो हरी पत्तेदार सब्जी नहीं देना चाहिए, क्योंकि हमारे अंदर जो होता है सेलुलोज का पाचन नहीं होता है, तो हरे पत्तेदार सब्जियों को नहीं देना चाहिए। रेशे युक्त पदार्थ भी नहीं देना चाहिए, क्योंकि वो भी क्या होते हैं, उनमें भी आपको क्या मिलेगा, सेलुलोज मिलता है, तो सेलुलोज का पाचन हमारे अंदर नहीं होता है, तो ये भी नहीं देना चाहिए। अचार मसाले तो वैसे ही नहीं देना चाहिए। तो राइट आंसर क्या हो जाएगा, ये सभी हो जाएगा। आराम से निकाल लिया, बिल्कुल। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है अतिसार में स्टार्च युक्त आहार देना चाहिए। अतिसार में स्टार्च युक्त आहार देना चाहिए, देते हैं, कैसा देते हैं आपको बताना है। उबले चावल या फिर इस ग्लो आ, इस हाँ कह रहा है इसबगोल की भूसी या फिर दही, साबूदाना या फिर ये सभी। तो राइट आंसर क्या होगा?
कह रहा अतिसार में स्टार्च युक्त आहार देते हैं, कैसा देते हैं? उबले हुए चावल देते हैं, बिल्कुल सही है। और ये सब गोल की भूसी देते हैं, ये भी राइट। दही साबूदाना भी देते हैं, तो राइट आंसर क्या जाएगा? ये सभी रहने वाला है। आगे बढ़ते हैं, अतिसार कितने प्रकार का होता है? ये important question है भाई। अतिसार कितने प्रकार का होता है? तो कितने प्रकार का होता है भाई? दो प्रकार का होता है। इससे पहले हमने देखा था, एक होता है तुम्हारा कौन सा, अभी रुकिएगा, ये देखो दिखाते हैं तुम्हें, यह है देखो, एक होता है तुम्हारा कौन सा, एक्यूट डायरिया, और एक होता है क्रोनिक डायरिया, है ना। दो प्रकार का होता है अतिसार, एक्यूट डायरिया, एक्यूट कह सकते हैं अतिसार, और क्रोनिक अतिसार, तो दोनों हो जाते हैं ना, बिल्कुल। आगे देखते हैं फिर नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा, व्यक्ति को दिन में कितनी बार मल त्यागने जाना चाहिए? कितनी बार जाना चाहिए आपको बताना है। तो कितनी बार भाई? दो बार कम से कम जाना चाहिए। एक तो हो जाता है सुबह के टाइम और एक हो जाता है शाम के टाइम, ठीक है। दो टाइम तो व्यक्ति को मल त्याग करना चाहिए। आगे बढ़ते हैं, रखा है अतिसार से तात्पर्य है। अतिसार से क्या तात्पर्य है? बीमारी, लक्षण, क्षय रोग, संक्रमित रोग। अतिसार कैसा होता है ये आपको बताना है। अतिसार से तात्पर्य है क्या है? लक्षण। अतिसार से तात्पर्य है लक्षण, बीमारी है, क्षय रोग है, नहीं क्षय रोग तो खांसी को कहते हैं, तो लक्षण ही हो जाएगा, ठीक है। अतिसार से तात्पर्य क्या है? लक्षण ही है। ये कंफ्यूज करने वाला क्वेश्चन है, थोड़ा सा डिफिकल्ट क्वेश्चन दे रखा है, तो लक्षण लिख देना, ठीक है, डायरेक्टली। आगे बढ़ते हैं, ध्यान रखना इसके लिए। अतिसार का प्रमुख कारण है, अतिसार का प्रमुख कारण क्या होता है? भोज्य पदार्थों से एलर्जी, अधिक भोज्य, या फिर कब्ज, या फिर अत्यधिक पानी पीने से। तो यहाँ पर कौन सा बिल्कुल राइट होगा? तो ये हो जाएगा भोज्य पदार्थ से एलर्जी। अगर आपको भोज्य पदार्थों से एलर्जी है तब भी आपको अतिसार देखने को मिल सकता है। आगे बढ़ते हैं, कह रहा है अतिसार में किन बातों को, किन बात, किन तत्वों की कमी हो जाती है? अतिसार अगर हो जाता है तो किन तत्वों की कमी हो जाती है? लवणों की, विटामिन्स की, पोषक तत्वों की, या फिर कार्बोज की। तो राइट आंसर क्या होगा? किसकी कमी होगी अतिसार में? भाई पोषक तत्वों की कमी हो जाती है। किसकी? पोषक तत्वों की हो जाती है कमी, है ना। आगे बढ़ते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है तुम्हारा, तीव्र अतिसार में कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है, जिसे हैजा कह सकते हैं। तो वेरी वेरी important question है और ये भी बहुत ही important question हो जाता है, ठीक है। कह रहा है अतिसार में किन तत्वों की कमी हो जाती है? तो वो हो जाती है पोषक तत्वों की। और अति अगर तीव्र अतिसार में कितनी कैलोरी की आवश्यकता होती है, तो कितने कैलोरी की आवश्यकता होती है यहाँ पर आपको बताना है।
एक हज़ार, पंद्रह सौ, तीन हज़ार, दो हज़ार, बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है भी, ठीक है। पंद्रह सौ किलो कैलोरी की आवश्यकता होती है। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, दीर्घकालीन अगर अतिसार है तो कितनी कैलोरी की जरूरत होगी, यहाँ पर आपको बताना है। अगर दीर्घकालीन है तब तब कितनी होगी, पच्चीस सौ, दो हज़ार, तीन हज़ार या फिर पाँच हज़ार। तो वो हो जाएगी कितनी, पच्चीस सौ। वही रिपीट हुआ, दो प्रकार के होते हैं, है ना। तो पहले वाले में पंद्रह सौ देखा था, दूसरे वाले में पच्चीस सौ देखा था, वही हो जाएगा। तीव्र अतिसार है तो पंद्रह सौ लेंगे और दीर्घ अतिसार है तो कितने लेंगे, पच्चीस सौ किलो कैलोरी लेंगे। बस वही है, वही रिपीट कर गया यहाँ पर, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा तीव्र अतिसार उसका नाम लिख दिया और दीर्घ अतिसार उसका नाम लिख दिया, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन, अतिसार में मल द्वारा अधिक निकलने निकलने लगता है, क्या कह रहा है, अतिसार में मल द्वारा अधिक निकलने लगता है, क्या निकलता है आपको बताना है। पोटेशियम, सोडियम, आबा दोनों, इनमें से कोई नहीं। अच्छा, तो ये हैजा की यहाँ पर बात हो रही है। हैजा में क्या होता है, देखो एक तो आपको उल्टी देखने को मिलती है, ठीक है, और बाद में क्या होती है, उल्टी भी देखने को मिलेंगी और पेचिश भी देखने को मिलती है, ठीक है, अतिसार भी देखने को मिलता है। अब यहाँ कह रहा है अतिसार में मल द्वारा अधिक निकलने लगता है, क्या निकलने लगता है, पोटेशियम सोडियम दोनों निकलते हैं या इनमें से कोई नहीं? बिल्कुल दोनों निकलते हैं। इससे पहले पढ़ रखा हमने पोटेशियम और सोडियम की कमी हो जाती है, तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सात, ठीक है। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अतिसार में इनमें से क्या होता है? एनर्जी बहुत हो जाती है, कभी कभी चक्कर आना और बाद दोनों, कभी कभी उल्टी आना। राइट आंसर क्या होगा? तो अतिसार में इनमें से क्या देखने को मिलेगा? अतिसार होगा, और क्या देखने को मिलेगी भाई? उल्टी देखने को मिलेगी। राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन नंबर दा होगा, इसे हैजा कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, अतिसार में आवश्यकता बढ़ जाती है किसकी? कार्बोज की, लोह लवण की, विटामिन की, इनमें से कोई नहीं। किसकी बढ़ेगी भाई? लोह लवण की मात्रा कैसी होगी? अतिसार में, सॉरी, अतिसार में आवश्यकता बढ़ जाती है। किसकी आवश्यकता बढ़ जाती है? लोह लवण की आवश्यकता बढ़ जाती है, क्योंकि जो ब्लड होता है वह पानी बन जाता है। क्या बढ़ जाता है भाई? ब्लड पानी बन जाता है। लोह लवण जो होते हैं, जो हमारा हीमोग्लोबिन होता है, वह क्या हो जाता है? उसकी मात्रा कम हो जाती है। तो राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर बार, ठीक है। टाइफाइड को देख लें, टाइफाइड को देख लें, फिर नब्बे क्वेश्चन तो हमारे हो चुके हैं, ठीक है। नब्बे क्वेश्चन क्या हो चुके हैं हमारे, हो चुके हैं। देख लेते हैं प्लस थर्टी क्वेश्चन और कितने हो जाएंगे भाई? एक सौ बीस क्वेश्चन हो जाएंगे, ठीक है। तो भाई टाइफाइड को भी देख लेते हैं। तो टाइफाइड में जो दे रखा है फर्स्ट, ऐसा करो इसे छोड़ो, ठीक है। नब्बे ही क्वेश्चन और बचे हैं आपके, तो पार्ट सेकंड बन जाएगा वो, ठीक है। पार्ट कितना हो जाएगा? चौदह हो जाएगा। नब्बे क्वेश्चन और रह गए हैं, चौदह चौदहवें वाले में खत्म कर देंगे, ठीक है। तेरह पार्ट आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, ये तेरहवा पार्ट है, बारह आपको प्रोवाइड कर रखे हैं, ठीक है। सारे के सारे पढ़ लीजिएगा। एक पार्ट और बचा है चौदहवा, उसको ही पढ़ना है बस। उसके बाद फूड न्यूट्रिशन हाइजीन जो हो जाएगा हमारा खत्म। PDF चाहिए टेलीग्राम पर जाके आप डाउनलोड कर सकते हो, ठीक है।
बिल्कुल लाइक करना है, शेयर करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, ठीक है, और बेल आइकन को प्रेस जरूर कर दीजिएगा क्योंकि लास्ट वीडियो आपको मिलेगी। और फ्रेंड जल्द ही आपकी और भी क्लास चलने वाली हैं और टीचर जैसे ही मिलते हैं, ठीक है, वैसे आपकी क्लास सारी की सारी स्टार्ट हो जाएंगी। और जो आपके एग्ज़ाम है 2022 में बहुत ही अच्छे प्रकार से एग्ज़ाम में स्कोर करोगे। तो फ्रेंड जय हिंद, जय भारत, तैयारी बनाए रखिएगा बिल्कुल।